आज मैं कुछ टुकड़ों का आपको बहुत सुंदर चीज़े बनाना सिखाती हूं मैंने यह पाउच बनाया था इसमें से मेरे पाप पीस बचा हुआ है जो किसी काम कर नहीं है अब मैं क्या करूंगी इसके बराबर तीन हिस्तों में से कट कर दूंगे यह देखे मैंने से तीन हिस्तों में कट कर दिया अब मैं इसके एक इसको बीच से सेंटर से कट कर दूंगे देखे इस तरह से अब मैं क्या करूंगी कि इन दोनों पार्ट्स में से इसको इस तरह से जॉइंट कर दूंगी दोनों पर इस त इस तरह सको अटाइच कर लिया था उसके पर सिलाय लगा दिथी अब इसलाय दिख रही है तो मैं क्या करूँगी मेरे पास लेज पड़ा हुआ मैं इसके ओपर इस तरह से लेज कर दूगी और मेरे पास इक जींच का टुकडा बचा हुआ है और जो मैंने इस पर सिलाई किया है वो भी ब़्च रहा है तो मैं इस लेस को इसके उपर इसतर implants से सिलाई कर दूंगी डोनों कि मैंने इस इस पर दोनों पर लिस लगा दियين अब मैंने सीम इसकी साइlex कई दो लाइनिंग कट की है आप हमें क्या करना है और मैंने इस पर नौ इंच की एक जीप लेए आप हमें क्या करना है इस तरह से मिन फैब्रिक को रखना है इसके उपर आपको जीप को उल्टा करके इस तरह से रख लेना है और इस फिर एक जो आपने लाइनिंग कट की है उस त Africa के बाद किई लेन वाला किम पाइब दूसरा यह तो लगाइब कर लेना इस लिख और स्फरेहरा से इनसी से एंडिंग और यह तो, अब हमतिके स्वें आप के इसे रखोड़ करना पर से अर्ष इस को इसे ऐसे तेमने इस त्रस मेंने क्लायनिक लेना है इसके ऊपर मुझे इस तरह से इसे रखना है इस को इस तरह से फोल टॉ CAP इस पर इस लाइक करती ही नहीं है इसके दोनों के मैंने इसके दोनों साइट कपड़ा लगा दिया है अब मैं इसे स्थिधा करके यह देखिए बनके तयार है अगर आप सबको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक किजिए और सब्सक्राइब किजिए आपके अंदर क्रेटिविटी होनी चाहिए आप कोई भी चीज से आराम से कुछ भी बना सकता है यह बहुत चोटा-चोटा सा पार्ट सता देखिए असे कितना काम वाला चीज बन गया है